मोधी और योगी जहां भाजपा की छवी को चमकाने में लगे हैं वहीं भाजपा के पदा दिकारी और रिकारे करता इसे दागदार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं ताजा मामला यूपी के मुख्यमंत्री योगी आजितनाद के शहर गोरकपुर का है जहां जेल जाने से बचाने के नाम पर रिश्वत लेना भाजपा की महिलाने द्री को महगा पड़ गया कुरकपुर कैंट थाना छेतर के खुड़ा घाट आवास विकास कॉलोवी के रहने वाली भार्की जत्ता पार्टी महानगर में मंत्री शरिता सिख पर आरोप है कि उन्होंने मुबाइल छीनने के आरोप में 13 अक्टूबर को कैंट पुलिस द्वारा पकड़े गए हरसित प लेकिन उसके बाद भी हरसित जील चला गया हरसित के परियन तब रकम वापस मांगने लगे लेकिन महिला ने त्रीस हरिता सिंग उसको लोटा नहीं रही थी 20 अक्टूबर को जब मुख्यमंत्री गोरगबुर के अपने प्रवास पे थे उसी दिन हरिशत के परियनों ने मुख्यमंत्री से इसकी शिकायत की ततकाल मुख्यमंत्री ने पुलिस प्रशासन को इस पर कड़ी कारवाई करने को कहा मुक्यमंत्री के कड़े निर्देश पर ततकाल जिला प्रशासत सक्री हो गया और पुलिस ने ततकाल बिड़ित परिवार से लिखित शिकायत लेकर महिला नेत्री सरिता सिंग को गिरफतार कर लिया उनकी निशानते ही पर उनके घर से पचास हजार रुपए के रकम भी बरामत कर लिया गया वहीं महिला नेत्री सरिता सिंग को ठाने लाकर उनके गिरफतारे संबंदी आपचारिकताएं भी मूड की गई उनके खिलाफ धारा 419, 420 और 406 की अंतरगत परतम सूचना रिपोर्ट दर्च कर गिरफतार कर लिया गया है उनके खिलाफ प्रभा पांडे ने तहरीर दी थी कि मतलब उनका ये आरोप था कि इन्होंने एक रिता पांडे हैं जिनके लड़के हर्शित को मूबाइल चोरी के आरोप में कैंट ठाने में अरिस्ट किया गया था तो इन्होंने रिता पांडे से 50,000 रुपे लिये थे ये कह करके कि मंदीर प्रशासन की तरफ से बात हो चुकी है लड़के को छुवाने के लिए पुलिस अधिकारियों से बात हो चुकी है तो मदलब मंदीर प्रशासन और पुलिस अधिकारियों के नाम पर इन्होंने उसे 50,000 रुपे लिये थे जासा दे करके जिसके खिलाफ उन्होंने तहरीर दी थी जिस पे 419, 420 और 406 का मुकदमा दर्श हुआ है और उसमों के रिस्टिंग की गुई है प्रदेश के राजनितिक दलों में ब्रस्टाचार की जड़गी किस तरह फैली हुई है उसे भाजपा भी अचूता नहीं है लेकिन मुक्पंतरी योगी आजितनात में इस कारवाई से यह साफ कर दिया कि बस्टाचार में लिप्त रहने वाला कोई भी आम और खास मक्षा नहीं जाएगा गोरकपुर से चन्मत न्यूज के लिए अजीत सिंग की रिपोर्ट